अभी तो इसको आप मानिये के आंसिक रूप में ताकि जो चारो तरफ भूमने से और बहुत लोग एक जगाई कठा होते हैं तो उसके चलते परिसानी का खत्रा होता है इसलिए यह किया गया है अभी लॉक्डाउं की दुबात होई नहीं रही है लेकिन नाइट कर्फ्यू व करें अभी यही किया है कि दुगान चलता है सब्जी अब जिक में जितनी भीड़ रहती है कई तुरह का है उसके बारे में किया गया कि 7 वज़े तक साम तक अभी रहने दीजिए और उसका सुबह से जितने बज़े से करेनो यह कभी किया गया है लेकिन अभी अगले 3-4 दि कर लिए कि अबर जो बाहर से लोग आते हैं तो एक तो सब का टेस्ट और मान लिजिए कि जो निगेटीव हैं उनको इस सलाह दे करके कि कुछ दिन में अपने घर में भी रहिए ज़रा कंफाइंड रहिए और जिनको मान लिजिए कि पॉजिटिव हा गया उनके ट्रीटमेंट का उपाय कर देंगा चाहा उनका इसोलेशन सेंटर में रखना है या हस्पिटल ले जाना है या जो कुछ भी करना वो करने का इंतिजाम सुरू कर दिया गया लेकिन एक चीज है कि जो ह ज सकतहां करें पंद्रह लाका यो को पिछले वर्स हम लोगों ने कोरिंटर सेंटर में रखा तो चौन को वाली स्तिती तो अभी है लेगिन फिरभी एक बात्थ मीटिंग में किया है कि ऊक्छ क्रिंटर जसेंटर के बारे में हम लोग सोच लें कि कौन सा प्लेस होगा खास करके सब डिमीजन के लेवल पर एक देख लिजिए और क्वरिंटाइन सेंटर का प्लेस देख लिजिए और अगले तीन-चार दिनों में और जो परिस्थिति आज आज आएगी चार-पार दिनों में उसका अधम लोगों ऐसा भी क कि कौरिंटाइन सेंटर में लोगों को कहेंगे लेकिन अभी फोलेंगे भी कौरिंटाइन सेंटर तो लोगों को कहेंगे न कि जो पॉजिटिव हो गया उनका तो इलाज के लिए अलग प्रबंद कर देंगे और जो निगेटिव हो अपने घर जा सकते हैं लेकिन अगर उनक करके उसके लिए सूच लेना चाहिए तो यह सब निरने इसके बारे में जो भी होगा अगले चार-पास दिनों में ही और स्थिति प्रकट हो जाएगी तो होगा